जी तो दोस्तों, आज होने जा रहा है मैच, बहुत बड़ा match, Pakistan VS Australia 2nd semi final. और ये मैच इसलिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप्स में एक हिस्ट्री रही है। इससे पहले अगर हम नाकाबिले यकीन और नाकाबिले फरामोश अगर हम मैच का जिक्र करें before pre match analysis of this match, वो था Pakistan VS Australia इन 2010। ये वो वर्ल्ड कप था जिसमें शाहिद आफरीदी कैप्टन थे पाकिस्तान टीम के और पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए बहुत अच्छे रन स्कोर किए थे और सत्रह गेंदों पे, पंद्रह गेंदों पे तकरीबन पचपन छप्पन रन चाहिए थे ऑस्ट्रेलिया को जीतने के लिए। ठीक है, माइकल हस्सी खड़े हुए थे और मोहम्मद आमिर को कुछ रन्स लगे, आसिफ को कुछ रन्स लगे। ठीक है, उसके बाद जनाब आखिरी ओवर में चौबीस पच्चीस रन्स के करीब चाहिए थे ऑस्ट्रेलिया को और पाकिस्तान वो मैच बहुत बुरी तरह हारा क्योंकि चार छक्के लगे थे माइकल हस्सी से सईद अजमल को और वो उसको भुला नहीं पाते हैं आज तक भी उस मैच को, और हम भी उस मैच को नहीं भुला पाते क्योंकि हमें वो पूरा यकीन था कि पाकिस्तान ये मैच भी जीतेगा और इंशाल्लाह ये वर्ल्ड कप भी कंसेक्यूटिवली पाकिस्तान दोबारा जीतेगा क्योंकि 2009 में हम ऑलरेडी जीत चुके थे, 10 में भी हम जीतना चाहते थे। तो अब इस वक्त भी सेम सिचुएशन है कि पाकिस्तान बहुत अच्छी पोजीशन में है, हम अनबीटन हैं अभी तक, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। अब हमारा आज मैच है ऑस्ट्रेलिया से और हम ये चाहते हैं ऑब्वियसली एज ए पाकिस्तानी हम लोग ये चाहते हैं कि पाकिस्तान जो है उस हिस्ट्री को तोड़े, उसको ब्रेक करे और पाकिस्तान इस दफ़ा सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया को बीट करे, क्योंकि वो जो ज़ख्म है वो आज भी कम अज़ कम मेरे दिमाग में तो बहुत ताज़ा है। अगर हम मैच की बात करें, प्लेयर्स की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया जो है वो सी सौ पोजीशन में है इस वर्ल्ड कप में, कोई बहुत ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस नहीं है। अगर हम उनके बैट्समैन की भी बात करें, बैटर्स की बात करें तो डेविड वार्नर जो है वो हमेशा इनकन्सिस्टेंट रहे हैं, एरन फिंच जो है वो हमेशा इनकन्सिस्टेंट रहे हैं, ग्लेन मैक्सवेल हमेशा इनकन्सिस्टेंट रहे हैं, उसके साथ साथ मिचेल मार्श हमेशा इनकन्सिस्टेंट रहे हैं। तो ये एक ऐसा ग्रुप ऑफ प्लेयर्स है जो इनकन्सिस्टेंट हैं, जो कहीं से भी कंसिस्टेंटली परफॉर्म नहीं करते हैं। ठीक है, अगर हम बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग बहुत कंसिस्टेंट है। एडम जैम्पा बहुत ज़बरदस्त बॉलर है, but he is not a Shane Warne, remember. ठीक है, मिचेल स्टार्क बहुत कंसिस्टेंट है, जॉश हेजलवुड बहुत कंसिस्टेंट है, पैट कमिंस आउटस्टैंडिंग बॉलर है, बहुत कंसिस्टेंट है। तो जो बॉलिंग साइड है as a bowling unit Australia बहुत स्ट्रांग है, as a fielding unit Australia बहुत स्ट्रांग है, बट इनकी जो बैटिंग है इसमें कहीं पर भी आप एडम गिलक्रिस्ट नज़र नहीं आते हैं, मैथ्यू हेडन नज़र नहीं आते हैं, रिकी पॉन्टिंग हमें नज़र नहीं आते हैं, ठीक है, हमें कहीं पर भी माइकल हस्सी नज़र नहीं आते हैं। बट इट डजेंट मीन कि हमें उनको लाइट लेने की ज़रूरत है। वो बहुत प्रोफेशनल, बहुत आउटस्टैंडिंग क्रिकेट खेलने वाले प्लेयर्स हैं और फील्डिंग में जिस तरह से वो जान मारते हैं, ठीक है, कैचेस विन मैचेस वाली बात है, जिस तरह की वो कैचेस पकड़ते हैं, बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है। तो हमें आज एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ उनके साथ खेलना पड़ेगा। फिर हम पाकिस्तान की बात करें तो अल्हम्दुलिल्लाह।
पाकिस्तान के जो बॉलर्स हैं वो तो अच्छा परफॉर्म ही कर ही रहे हैं। पाकिस्तान के जो बैट्समैन हैं, जो बैटर्स हैं, वो भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। हमारे ओपनर्स जो हैं वो बहुत अच्छा खेल रहे हैं। जो हमें थोड़ा सा मायूस किया है वो फ़खर ज़मान है, बट कुछ प्लेयर्स होते हैं जो हमेशा बड़े मैच में चलते हैं, तो फ़खर ज़मान भी उनमें से एक हैं। चैम्पियंस ट्रॉफी का वो फाइनल मुझे याद है, आप सबको याद होगा कि उन्होंने बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी थी, जहाँ से वो फ़ख्र पाकिस्तान बने थे। तो आई होप कि हम उनसे अच्छी परफॉर्मेंस देखें इस सेमीफाइनल में भी और इंशाल्लाह फाइनल में भी। हफीज़ अच्छी फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। अब दोबारा से शोएब मलिक ने जनाब क्या अठारह गेंदों पर चौवन रन किए हैं, तो वो भी बहुत अच्छी फॉर्म में है। इमाद वसीम के बारे में कुछ कहना कुछ भी मुश्किल है क्योंकि वो इतने अच्छे बैट्समैन नहीं हैं, बॉलर भी कभी अच्छी कर लेते हैं, आप चार ओवर्स कभी पूरे करते हैं, कभी नहीं करते, कभी दो ओवर करते हैं, कभी तीन ओवर करते हैं, क्योंकि पहले पावर प्ले के बाद उनका कहीं रोल मुझे इस टीम में नज़र आता नहीं है, तो वो ज़बरदस्ती हम उनसे बॉलिंग कहीं ना कहीं करवा लेते हैं। फिर जो वीकर लिंक एक और नज़र आ रहा है वो हसन अली, जो हमारे प्रीमियम फास्ट बॉलर थे, प्रीमियर फास्ट बॉलर थे, वो इस वर्ल्ड कप में अपने उस रंग ढंग में नज़र नहीं आए हैं और जिनसे हमें उम्मीदें बहुत कम थीं। हारिस रऊफ़, ठीक है, पूरी दुनिया, पूरा पाकिस्तान ये कह रहा था कि इसको टीम में नहीं होना चाहिए, किसी और प्लेयर को टीम में हो जाना चाहिए, शाहनवाज दहानी को होना चाहिए, बट उसने अपनी परफॉर्मेंस से ये शो किया है कि वो कैपेबल प्लेयर है, इस टीम में रहने के काबिल है, ठीक है। थोड़ा सा जो मैं फ़िक्रमंद हूँ वो शाहीन शाह अफरीदी की वजह से हूँ, क्योंकि वो अपने उसी ग्रूव में, अपने उसी माइंडसेट में नज़र आ रहे हैं, उस शेल में नज़र आ रहे हैं कि जो उन्होंने पहले दो ओवर्स इंडिया के अगेंस्ट कर दिए थे। उनका जो थर्ड एंड फोर्थ ओवर था इंडिया के अगेंस्ट भी, वो भी कोई बहुत अच्छा नहीं था, बट वो अभी तक इस पूरे टूर्नामेंट में उन्हीं दो ओवर्स में घूम फिर रहे हैं कि बस मैं मैन ऑफ द मैच बना उन दो ओवर्स के लिए, जो दो मैंने विकेटें ली स्टार्ट में इंडिया को टीम को लिटा दिया, तो वही अभी उसी शेल में वो मौजूद हैं और उतने कंसिस्टेंट नज़र नहीं आए। वेवर्ड बॉलिंग की, पैड्स पर भी की, ऑफ स्टंप पे भी बाहर की, नो बॉल्स बहुत ज़्यादा की, विकेट्स भी गंवाई नो बॉल्स की वजह से, वो हासिल कर सकते थे विकेट्स। कई दफ़ा प्लेयर्स दो दफ़ा आउट भी हुए नो बॉल पर, बट फिर वो नो बॉल पर फ्री हिट मिली। तो इस तरह की वेवर्ड बॉलिंग जो है, इनकन्सिस्टेंट बॉलिंग हम एक्सपेक्ट नहीं करते हैं शाहीन शाह अफरीदी से। मैं उनको बहुत हाईली रेट करता हूँ। In my opinion Shaheen Shah Afridi is one of the best bowler in the world right now. तो मेरी ये एक्सपेक्टेशन है कि वो इस सेमीफाइनल में दोबारा अपने उसी पैशन के साथ, उसी जुनून के साथ, उसी जज्बे के साथ दोबारा खेलेंगे जैसे इंडिया के अगेंस्ट खेले थे, और पाकिस्तान को ये मैच जीत के देंगे, क्योंकि I believe Shaheen Shah Afridi से मैच विनर फॉर पाकिस्तान। इस दुआ के साथ, इस तवक्को के साथ कि पाकिस्तान जो है वो ये मैच ज़रूर जीते। इंशाल्लाह पोस्ट मैच एनालिसिस में आपके साथ ज़रूर दोबारा मुलाकात होगी। चैनल पर गए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।